दोस्तों हिंदू धर्म में गाय को माता का स्थान दिया गया है इसलिए गाय को गो माता कहा जाता है और हिंदू धर्म में गाय को माता का दर्जाद देने के बज़े से ही बहुत ही पवित्र माना जाता है यह भी कहा जाता है कि गाय में 33 कोटी देवी देवता विद्यमान होत या ऐसे कहें कि 33 कोठी देवी देवता उनमें वास करते हैं इसलिए गव माता को बहुत 53 पूजनी माना जाता है का जाता है कि गव माता को कुछ भी किला देने से या उनकी शेवा करने से काफी सुपल की प्राप्ती होती है और ये भी का जाता है कि गोमाता उनीकी पूजा करने से सभी देवी देउताओं की पूजा करने के बरावर का फलपरागत होता है वैसे भी गाय का मेथवतो व्यधी काल से ही चला रहा है और खुद भगवान स्रीकेशन भी गोमाता है दोस्तो इस दुनिया में जितनी भी चीजे हैं वे अपने आप में बेहत खास विचमतकारी हैं इसलिए तो जोती से उपायों में घर की रसोई में से या फिर बाजार में आसानी से मिलने वाली चीजों के दुवारा ही उपाय करने को बताए जाते हैं क्योंकि वे छोटी तो आपको उपाय बता रहे हैं इस उपाय को एक बार अवश्य करके देखिए आपका जीवन ना बदल जाए तो कहना या उपकी प्रती कोई भी उपाय करने से आपकी वे सभी समस्याओं का अंत हो जाता है गाय माता को दूद देने वाली माता का जाता है गाय का दूद बहुत ही पोश्टिक होता है का जाता है कि गो माता को जो दुग्द होता है वो अमरित तुल्ले होता है गाय के दूद से बने घी पनीर दही सबसे सुद्ध होने के साथ ही सरीर के लिए काफी स्यदबंद भी होते हैं गाय का गोवर गोमुत्र भी काफी लाबकारी माना जाता है यह भी कहा जाता है कि गोमुत्र को पीने से कई प्रकार की गंभीर बीमानियों का विलाज हो जाता है और गाय के गोव में भी इसका बहुत इस्तमाल किया रहा है ताकि वातावरन में से एक और कीटानों और विशानों का नास हो और साथ इसाथ गर्मेश सकारत मकता भी फैले अगर किसी व्यक्ति के मंगल ग्रह के दोस हो या फिर सूरे दोस हो तो ऐसे में गोमाता को यदि आप गुड़ खिला देते हैं वहीं अगर को चंदर ग्रह या सुकर ग्रह को मजबूत करना चाहते हैं तो गोमाता को रोटी खिला देते हैं तो आपके जीवन का वेड़ा पार हो जाता है दोस्तों आज की वीडियो में हम आपको यह भी बताएंगे कि आपको गोमाता को जो आटा आप खिलाते हैं सुबह सुबह उठकर के जो आप गोमाता के लिए लोवा निकालते हैं लोवा भी कहा जाता है उसे जो निकालते हैं और लोवा खिलाते हैं अगर आप उसमें एक चीज खास चीज अगर आप डाल देते हैं तो आपके जीवन में किस परकार से बदलावा सकते हैं आपकी रूठी हुई किसमत भी किस परकार से पलट जाएगी और आपके घर में सुक्ष सम्मढदी आएगी दोस्तों इसके लिए दोस्तों आप सुबह सुबह उठ जाएं जल्दी उठने के बाद इसना नादी कर लें और अपने नित्य करमों से निर्वित होकर के आप स्वच होकर अपने असोई घर में जाके आप गौमाता के लिए उनके नवेद आप आठा लगाएं या फिर जो भी आप नित्य अपने घर के लिए खाना बनाने के लिए आठा लगाते हैं वही आठा लगाएं और उस आठे में बस नमक न डालें थोड़ा सा आठा अगर आप हो सके तो आप अलग से लगा अए और उसके अंदर ठोड़ा सा गुर्ड और ठोड़े से काले चने जो रात कौई एक रात पहले वी गोई हो ऐसे चने थोड़े से चने अब डाल दें और उसका लुवा बना करके गोMATA को खिला दें ऐसा माना जाता है कि गोमाता को ये खिलाने से आपके घर में चाहिए दर्दरता कितनी भी हो, कितनी भी पुरानी हो, बड़ा से बड़ा करजा हो, या पर अटका हुआ पैसा हो, वे भी मुक्त हो जाता है, और रुका हुआ वेपार भी चल पड़ता है, और अगर आपके कोई नए काम में कोई व्यवदान आ रहे हैं, या मुश्केल आ रही है, तो वे भी आपकी दूर हो जाती है, दोस्तों वैसे भी का जाता है, कि हर दिन की सुवा, जब भी आप घर में रोटी बने, तो पहरी रोटी आप गाय को जरूर खरनानी चाहिए, या फिर एक रोटी उनके लिए जरूर न चक्र रख करके या उसमत थोड़े से चीनी के दाने डाल करके उसके बाद आप गाय को रोटी अपने हातों से खिलाए, गाय को रोटी खिलाने के बाद आप उनसे हाथ जोड़ करके और अपनी आखे बन करके अपनी मनो कामना भी कहें, हो सके तो गाय के कान में आप अपनी मनोकामना कहे ऐसा कहा जाता है कि गाय के कान में इस परकार की मनोकामना कहने से आपके घर में जितनी भी समश्चाइं होती है या आपके मन में जो भी समश्चाइं है पैसे से संबंदित खास करके दोस्तों अगर आपके कोई जीवन में समश्चा है तो वे चली जाती है दोस् दोस्तों अगर आपके कोई विशेज मनों कामना है, चाहे वह धन प्राप्ति के मनों कामना हो, या फिर अपने जीवन में सफलता प्राप्ति की हो, रुगेवे भ्यापार को आकर बढ़ाना चाहते हैं, या फिर आपके घर में कोई विवास संपन करने के लिए कुछ मुश्क नित्यक्रमों से निर्वित हो करके, आप उन काले चनों को लेकर अपने घर में जो मंदिर है, वहाँ पर बैठ जाएं, और एक देसी गी का दीपक जलाएं, ध्यान रखें कि ये देसी गी का दीपक, गाय का देसी गी का दीपक होना चाहिए, किसी और गी का नहीं, उसके ब रोटी बनाएं, उस रोटी के उपर थोड़ा सा गुड रख करके आप गो माता को खिलाएं, और गो माता को खिलाने के बाद गो माता की पीट को सहलाएं, और पीट सहलाते हुए अपनी मनोकामना, जितनी भी आपकी मनोकामनाई हैं, या फिर आप जीवन की समस्या हैं, उन मंतर भी बताने वाले हैं इस एक मंतर को आपको केवल गोमाता से कह देना है या फिर आप गोमाता के सामने खड़े होकर के इस मंतर का उचारण करें दोस्तों गोमाता के लिए किये जाने वाले सभी उपाई 33 कोटी देवी देवताओं को सीधा संबोधित करते हैं और उन तक आपकी बात बचाते हैं आपकी समस्याइब बचाते हैं ऐसा माना जाता है कि साक्षाथ 33 कोटी देवी देवता पे दिमान होने की वज़ा से गोमाता के लिए किया गा कोई भी उपाई आपको बहुती जल्दी फल प्रदान करता है और सभी उपाई एक तरफ और गोमाता के लिए किया गया उपाई एक तरफ इसलिए दोस्तों आज की वीडियो में हम आपको एक ऐसा मंतर बताने वाले हैं ये खास मंतर है जिससे के लिए भी आपको जिस दिन भी आप भी उपाय करना चाहें उज दिन आप सुबच जल्दी उठ जाए और इस ना ना दी करने के बाद अपने सभी नित्य कर्मों से निर्वित हो जाए और अपने घर की साधार्ण पूजा जो आप हरुज करते हैं वे अवश्य करें उसमें म लेटी हुई गाय मिल जाए आप उसके सामने खड़े होकर हाथ जोड़ करके गौमाता की और देखते हुए इस मंत्र का जाब करें मंत्र इस प्रकार है दोस्तों ओम सर्व देव मय देवी लोकाना सुब नंदिनी मात मम विशित शकलम कुरूर नंदिनी दोस्तों इस मंतर क आपको केबल पांच बार जाब करना है अगर आपको याद न रहे तो आप वीडियो को पाउस करके इस मंतर को लिख ले और उसे अपने साथ ले करके जाए और लिखे हुए मंतर को आप अपने हाथों के बीचों बीच रख करके आप गौमाता से ये पांच बार इस मंतर को कहें और उसके बाद अपनी सभी मनोकामना भी कह दें इस मंतर को चारण के बाद गोमाता को नमन कीजिए और मन में अपनी सभी मनोकामना कह दीजिए ऐसा करने से आपकी मनोकामना श्रीक्रपूर्ण हो जाती है और साथ ही में आपको सभी देवी देवताओं का आशिरवाद भी मिल जाता है इसके अलावा दोस्तो आपके जो नो ग्रह होते हैं वे भी परसन हो जाते हैं अगर नो ग्रहों में से कोई भी घरा आपको कोई गलत प्रवाव दे रहा है तो वे आपको शकारतमत प्रवाव देने लगता है इसके अलावा दोस्त के गाय को हरा चारा अवस्य खिलाएं तो दोस्तों इसी के साथ मैं इस वीडियो का अंत करता हूं आपको अगरी वीडियो अच्छी लगी हो तो आप कमेंट बॉक्स में जै बजरंग बली या जै गौमाता की एक बार अवस्य लिखें और साथी साथ इस चैनल को सब्सक्राइ परें और कमेंट बॉक्स में लिखें जै बजरंग बली